जिन्दावाद, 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 जिन्दावाद सीकर पहुंची यहाँ पर साउनली सर्किल पर सुखदेव सिंग गोगमेडी की पार्थिवद्य पर राजपुत समाज के लोगों ने पुश्पांजली अर्पित की उन लिखने है कि गोगमेडी हत्यकांड में 11 सूत्री मांगों पर सहमती बनी है जाच एनाईय को देने की अन राम नगर ऐसे चो मनीश कुपता बीट प्रभारी और बीट कॉंस्टेबल को सस्पेंट कर दिया गया है दूसरी एफाइयार इसकूटी सवार ने भी दर्ज करवाई है मामले को लेकर डीजीपी उमेश मिस्रा ने एडिशनल कमिशनर कैलाश विश्णोई के नेत्रतों में एसाइटी गठित कर दी टीम में अधिकतर अफसर आनंदपाल एंकाउंटर वाले ही हैं हत्यारों पर पांच लाख का इनाम रखा गया है उलेखने है कि इन मांगों पर सहमती बनी है जिन में दोनों हत्यारों को पुलिस जल्द गिरफतार करे आपराधिक साजिश में उपलब्ध नहीं कराने वाले अधिकारियों की भूमी का सामने लाने के लिए हाई कोट के रिटार्ड जद से जाच कराने और जाच रिपोर्ट के आधार पर करवई की जाए घटना के पहले और बाद में लापरवाही बरतने के संबंद में विभागे जाच की जाए कि इस कमिशनरेट और हनुमानगट जिले में जिला पुलिस के और से हाई सीक्यूरिटी सुरक्षा मिले सुखदेव सिंग के जयपूर में रहने वाले परिवार के सदस्यों और हनुमानगट में रहने वाले परिजनों को हतियार लाइसिंस का आविदन करने के दस दिन में स्विक तरह से दो दिन पहले हमारे कर्णी सेना के सुप्रीमो सुकदेव सिंग जी गोगा मेड़ी की घर में गुशकर जो हत्या की गई उसके खिलाफ कल पूरे दिन पूरा राजिस्तान बंदरा हमारा सरकार से निवेदन है जल्द से जल्द जो भी हत्यारे हैं उनको पकड़ा जाएगा और आपकी सभी मांगे मानी जाएगी और आज जैपुर से वह रवाना है सिकर में कुछ पांज लिगा तो भी कारे करम रखा गया सभी लोगों में पहेंकर रोश है और सभी की यह सरकार से निवेदन है जल्द से जल्द नारोपियों को पकड़ा जै अंतोस्टी जैपुर को भी जाम करने का कां करेंगे और पुरे राजस्तान को भी वापिस बंद करने का भी करेंगे क्योंकि जिस तरीके से टार्गेट बनाकर और इन सरकार हमलाग हो रहा है सरकार हमारे कोई सुध नहीं लए रही है जब पंजाब शरकार के सब्सुगदेव हत्या हो सकती है यह राजस्तान सरकार के मुख्या रहे गयलो साहब के कान में जूत तक नहीं रहें यह बहुत निंदनी है और हम आने वाली सरकार से भी यह करना चाहेंगे कि जल्द से जल्द इने आरोपियों को गिरबदार करके हमारे सुप्रीमों सुग्देशिंग को गाम मेड़ी को न्याय देने का काम करें वरना यह राजपुत समाज अब उद्वेलित हो जागेगा और सड़कों पर उतर कर उगर अंदलन करेगा अब हमाज अब हमाज इस यहां सर्कील कर स्री राजपुत शेना के राश्ट डेक्ट सूपदेव सिंगंजी गऊगा मेडी जी इनने और यहां से आगे फिर गोगामेडी जाने का भी यहां से हम पूरे दलबल के साथ वहाँ जाएंगे और उनको उनको फांसी सजाओ तब भी सच्ची संदाल्जी उनको मानिशाएगी विक्रम सिंग जी सरपंच दुजोद गिल पर आज राश्ट्य देख्ष हमारे शुक देशिंग जी को हम सब लोग 37 कों के लोग मिलकर यहां पर सुन्दाल्जी पिल की गई है और एक राश्ट्य देख्ष होने के नाते मैं तो यह कहूंगा सारे समाजों में इतना बड़ा दुख है जैसे कल का जो बन था उसमें पूरे देश परदेश और हमारे भार देश के चाहिए मद्य परदेश और सारा भार देश इस वाद का सोक बना रहा है एक बहुत बड़ी बात है को एक सामजिक वेखती थे किसी समाज में कहीं भी कोई कुछ होता था तब ही वावाज उठाते थे और वो आवाज हिंदुतों के आवाज उठाते थे तो मैं तो यह कूँगा कि आज हमारे सब के लिए 36 कौम के लिए इतना बड़ा दुख न हो सकता है कल हमारे जो हमने बंद कर वाया है तो सारे समाजों ने मिलेकर हमारे साथ होसा उकर सारे बजार बंद के थे इसके लिए हम सब लोग olika subみ सुसना मिली भी नहीं पहले पता ही नहीं था एक दम बचाने के आदे गंटे पहले सुसना हो के इसाब से हम लोग सब लोग यहां शत्यस कौम के आके सदाजीपत के अमर आज जिस परकार से राजपु समाज ने इन दो दिनों के अंदर एक अनुसासित कौम होने का जो परीच करके अनुसासित कौम होने का जो परीचे दिया है इस कौम को मजबूर मत करना मैं दो ही बात कहूंगा हमारे को गिर्टारी नहीं चाहिए हमाएं एंकाउंटर चाहिए इसके लाव कुछ नहीं चाहिए हमें धन्यवाद प्रवाद! इस चेप्ट प्रवाद! इंडब इंडब, इंडब, इंडब.